हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि मेटरनिख युग क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को ही समझ लेते हैं कि भाई ये मेटरनिख युग क्या है। देखिए, मेटरनिख क्या है कि किसी इंसान का नाम है, ठीक है, और युग का मतलब होता है काल यानी समय, यानी मेटरनिख का समय क्या है यूं आप कह सकते हैं। तो देखिए मेटरनिख युग क्या है। देखिए युग युग क्यों पड़ा, जब मेटरनिख ने कुछ ऐसे समय तक कार्य किए और वो समाप्त कर दिए युग, तो उसी के नाम पर मेटरनिख युग पड़ा था। ठीक है, तो उन्होंने क्या क्या किया इस मेटरनिख युग में, आइए हम समझते हैं बढ़िया तरीके से। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है कि मेटरनिख युग क्या है, तो आंसर हमारे पास दिया गया है कि 1815 ईस्वी से 1848 ईस्वी के बीच के समय को ही हम मेटरनिख युग कहते हैं। लेकिन कंडीशन यह है कि किस देश में कहते हैं, तो यूरोप में। याद रखना कि 1815 ईस्वी से 1848 ईस्वी के बीच के समय को हम यूरोप में क्या कहते हैं, तो मेटरनिख युग कहते हैं, यानी मेटरनिख युग कहा जाता है। क्योंकि ये बीत चुका है इसलिए मैं बोल सकता हूं कि कहा जाता है। अब यहाँ पे मेटरनिख युग कहा जाता है भाई क्यों, तो यहाँ पे लिखा है क्योंकि 1815 ईस्वी में ऑस्ट्रिया का चांसलर, तो ऑस्ट्रिया का चांसलर कौन, तो मेटरनिख ने। ऑस्ट्रिया का चांसलर कौन, मेटरनिख है। ठीक है, तो मेटरनिख ने वियना में क्या किया, वियना में कांग्रेस किया, यानी सम्मेलन किया। क्या किया, सम्मेलन किया। ठीक है, और इसी के साथ मेटरनिख का क्या हो गया, शुरुआत हो गया। ठीक है, इसी जो सम्मेलन किया तो क्या हो गया, इसी के साथ मेटरनिख युग का शुरुआत हो गया। ठीक है, और इसका अंत कब हुआ, तो 1848 ईस्वी की क्रांति के बाद क्या हुआ, मेटरनिख युग का अंत हो गया। जब आपके एग्जाम में अगर आ जाए कि भैया मेटरनिख युग क्या है, अगर आपसे पूछे कि भैया मेटरनिख युग क्या है, तो आप ये बोलेंगे और उसके बाद ये इतना आंसर आप दे देंगे, आपको बड़े ही अच्छे तरीके से नंबर मिल जाएंगे। I hope कि आप समझ गए होंगे दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद।